महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव का शोर गूंज रहा है। महायुति में जहां सीट बंटवारे पर रार छिड़ी हुई है तो उम्मीदवारों के चयन को लेकर भी खींचतान बढ़ती ही जा रही है। वहीं विपक्ष का महाविकास अघाड़ी मजबूती से चुनाव की तैयारियों में जुटा हुआ है। कांग्रेस ने प्रत्याशियों की पहली लिस्ट भी जारी कर दी है। तो कैसे चुनाव के बीच महायुति में बढ़ रही है टेंशन, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के बीच महायुति यानी एनडीए की अंतर्कलह बढ़ती दिखाई दे रही है। अजीत पवार गुट ने उम्मीदवारों की नई सूची जारी कर दी है, जिनमें दो प्रत्याशियों का नाम शामिल है और वो नाम है जीशान सिद्दीकी और सना मलिक। जीशान सिद्दीकी बाबा सिद्दीकी के बेटे हैं तो सना मलिक नवाब मलिक की बेटी हैं और दोनों ही नेताओं को दाऊद से जोड़कर देखा जाता है। वहीं बीजेपी ने पहले ही अजीत गुट को इस मामले में चेतावनी दे दी थी। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस ने साफ कर दिया था कि उनकी पार्टी दाऊद से जुड़े लोगों का समर्थन नहीं करेगी। इसके बावजूद अजीत पवार ने दोनों ही नेताओं को टिकट दे दिया। एक तरह से उन्होंने अपनी अल्पसंख्यकों को मैदान में उतारने वाली बात को पूरा किया है, लेकिन उनके इस फैसले से बीजेपी और अजीत गुट के एनसीपी में दूरियां बढ़नी तय हैं। वहीं बीजेपी नेता निशिकांत पाटिल और संजय काका भी अजीत गुट में शामिल हो गए हैं। उनका कहना है कि हाईकमान के निर्देशानुसार उन्होंने ऐसा किया है, जिस पर कुछ जानकारों का कहना है कि बीजेपी अजीत गुट को खत्म करने की साजिश कर रही है। अभी पार्टी में अपने नेताओं को शामिल करवाया है, कल पूरी पार्टी ही बीजेपी की हो जाएगी। बहरहाल चुनाव के बीच अजीत गुट और बीजेपी के बीच का ये टकराव महायुति के लिए खतरे की घंटी जरूर बन गया है। वहीं विपक्षी गठबंधन महाविकास अघाड़ी में तस्वीर साफ होती नजर आ रही है। कांग्रेस ने भी अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें 48 उम्मीदवारों के नाम हैं। पार्टी ने नागपुर दक्षिण पश्चिम से डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ प्रफुल्ल गुढ़दे को उतारा है। वहीं महाराष्ट्र प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले को साकोली सीट से टिकट दिया गया है। DB Live की रिपोर्ट।